How to remove parental control and how to turn off parental control. तो यहाँ पे गाइस इस स्टेप में प्रोसेस को कैसे अप्लाई करना है, और अगर आपका जो गूगल प्ले स्टोर है उसमें अगर आपका कोई भी Parental Control आपके पेरेंट्स ने ऑन किया है जिसे आप टर्न ऑफ करना चाहते हो लेकिन आपके हाथों से वो रिमूव नहीं हो रहा है, तो आज का टॉपिक आप लोगों के लिए यूज़फुल होगा। जैसे कि गाइस यहाँ पे कई सारे मल्टीपल रीजंस होते हैं जिसके बेसिस पर Parental Control पेरेंट्स को ऑन करना होता है, जिससे कि कोई भी जो गूगल प्ले स्टोर से अगर आप कोई भी एप्लीकेशन, अगर आप गेमिंग एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर रहे हो तो Parental Control उससे बिल्कुल भी अलाउ नहीं करता है अगर वो ऑन होता है तो। तो सबसे पहले अगर आपके गूगल प्ले स्टोर में Parental Control अगर आपका ऑन है तो उसे आप कैसे टर्न ऑफ कर सकते हो। तो एग्जाम्पल के केसेस में आप देखो, मैंने यहाँ पर अपना गूगल प्ले स्टोर ओपन किया है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपको डायरेक्टली जाना है अपने यहाँ पर प्ले स्टोर के सेटिंग्स में। जैसे आप जाओगे तो आप नीचे की तरफ आपको फैमिली का ऑप्शन दिखेगा। अब यहाँ पे देखो जो Parental Control है वो यहाँ पर डिफ़ॉल्ट बेसिस पे ऑन है। बेसिकली डिफ़ॉल्ट नहीं है, यहाँ पर ये इस तरीके से ऑन होगा अगर आपके पेरेंट्स ने इसे ऑन करके रखा है तो। अगर इस पर आप टैप करोगे तो यहाँ पर अगर आप इस टॉगल को देखोगे, टॉगल यहाँ पर ऑन है। अगर आप इस टॉगल को ऑफ करोगे तो यहाँ पर डायरेक्टली ये पिन मांगेगा। अब जैसे मैं इसे बंद करूँ तो देखो यहाँ पर ये पिन मांग रहा है, जो कि पिन मुझे बिल्कुल बेसिकली बिल्कुल भी याद नहीं है। अब मैं इस Parental Control को बंद करना चाहता हूँ लेकिन मुझे जो पिन है वो बिल्कुल भी याद नहीं है। तो आपके साथ भी अगर आप ये प्रॉब्लम हो रहा है और आपके प्ले स्टोर पे ये Parental Control ऑन है और अगर आप इसे बंद करना चाहते हो और आपके पास इसका पिन नहीं है तो इसका मेन सेटिंग बता दो। आपको डायरेक्टली जाना है प्ले स्टोर पे, इस तरीके से आपको टैप करना है और एप्लीकेशन इन्फो के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखोगे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा स्टोरेज एंड कैशे का, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आके आपको जो इसका कैशे है वो आपको क्लियर करना है और कैशे के साथ साथ इसका जो मेन स्टोरेज है वो भी आपको डिलीट मार देना है। ये जो मेन स्टोरेज है ये सबसे मेन है। अगर आप बस आपको यहाँ पे आके इसे स्टोरेज को ही डिलीट मार देना है। अब जैसे आप स्टोरेज को डिलीट मारोगे आपका जो गूगल प्ले स्टोर है वो पूरी तरीके से रिफ़्रेश हो जाएगा। तो अब जैसे आप इसे रिफ़्रेश देखोगे, अब इसके बाद देखोगे जो Parental Control है वो गूगल प्ले स्टोर से हट चुका है। तो डायरेक्टली मैं जा रहा हूँ फिर से अपने इस सेटिंग्स में फैमिली के ऑप्शन पे जाऊँगा। अब देखोगे यहाँ पर पेरेंटल जो कंट्रोल है वो यहाँ पर पहले ऑन था लेकिन अभी यहाँ पर ये ऑफ बता रहा है। अब जैसे मैं इस पर टैप करूँगा, यहाँ पे मैं इसे फिर से अगर आप टॉगल को ऑन करूँ तो Parental Control फिर से ऑन हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपना Parental Control बंद कर सकते हो। So this will help in 2024।